हेलो एवरीवन, और देखिए दोस्तों, इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो एलएलबी कॉलेज की फर्स्ट मेरिट लिस्ट का आज हमारा लास्ट डे है, यानी पच्चीस सितंबर को एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करने की है हमारा लास्ट डेट था। जिसका फर्स्ट मेरिट लिस्ट के अंदर नेम आ चुका था वो अपना पच्चीस सितंबर तक अपना एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। तो आज हमारा टाइम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब बात करते हैं यहाँ पे सेकंड मेरिट लिस्ट कब आने वाली है, साथ में उसकी कट ऑफ कितनी आने वाली है, किस किस का ऑफर लेटर आएगा, ए टू जेड जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही दोस्तों अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों, इस यूनिवर्सिटी के अंदर जो हमारी एलएलबी कॉलेज की फर्स्ट मेरिट लिस्ट का यहाँ पे आज लास्ट डेट है, साथ ही हमारी LLB college sorry campus का सेकंड ओपन मेरिट लिस्ट का भी नोटिस आ चुका है, जिसमें आप अपना ऑफर लेटर डाउनलोड करके अगर आप कैंपस के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं तो अपना ऑफर लेटर सबमिट करा दीजिएगा। उसमें एडमिशन प्रोसेस कैसे कंप्लीट करना है उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई जो चैनल को मिल जाएगी, उस वीडियो को देखकर आप एलएलबी कैंपस के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एलएलबी कॉलेज की सेकंड मेरिट लिस्ट के बारे में। तो देखिए हमारी जो L L B second merit list आएगी कॉलेज की, वो हमारी शायद कल आ जाए या फिर परसों तो हमारी आई आई जाएगी, लेकिन आज डेट हमारी लास्ट डेट है एलएलबी कॉलेज की फर्स्ट मेरिट लिस्ट के अंदर एडमिशन लेने की। हो सकता है कल ही आपको नोटिस मिल जाए और कल शाम तक ही आपको मेरिट कट ऑफ भी देखने को मिल जाएगी, सेकंड मेरिट कट ऑफ जो कि एलएलबी कॉलेज के लिए रहेगी। इसमें आपको कट ऑफ कितनी रहने वाली है, अभी सीट कितनी वैकेंट है, तो इसके लिए आपको देखिए सबसे पहले मैं वन बाई वन करके आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कितनी कट ऑफ जाएगी। तो देखिए प्राइवेट कॉलेज की बात करें, अगर आपने प्राइवेट कॉलेज फिल किया है अपने प्रेफरेंस के अंदर तो उसमें आपका नेम आ जाएगा। अगर आपकी सिक्सटी परसेंट तक भी marksheet mark merit index आपका सिक्सटी परसेंट है, फिफ्टी फाइव परसेंट है, तो आपका प्राइवेट के अंदर ईजिली आपका नेम आ जाएगा। उसमें ऑफर लेटर डाउनलोड करके आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। बात आती है यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज की, क्योंकि स्टूडेंट सब चाहते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज में उसका एडमिशन हो जाए, क्योंकि वहाँ पे फीस काफ़ी कम होती है। और कितनी फीस होती है गवर्नमेंट कॉलेज की, उसकी मैंने लास्ट वीडियो के अंदर अपना जो L L B first merit list है उसके अंदर उसकी मैंने पूरी ए टू जेड डिटेल आपको फीस के बारे में एक्सप्लेन कर दिया कि किस कॉलेज की गवर्नमेंट कॉलेज की कितनी फीस है। अगर आप फीस जानना चाहते हैं किस गवर्नमेंट कॉलेज की कितनी फीस है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब बात करते हैं फिर सेकंड मेरिट लिस्ट की। तो सेकंड मेरिट लिस्ट हमारी या तो कल आ जाएगी आपको शाम को या फिर परसों आपको आ जाएगी। इसमें आपको मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा कि कितनी कट ऑफ गई है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कितनी सीट अभी वैकेंट है और कितनी कट ऑफ हमारी जा सकती है सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर। तो सबसे पहले बात करते हैं हम मेरठ के अंदर जो हमारे दो कॉलेज आते हैं और उनकी जो हमारी मेरिट कट ऑफ गई थी, जो हमारी फर्स्ट मेरिट लिस्ट आई थी एलएलबी कॉलेज की, उसमें देखिए आपको बात करते हैं यहाँ पे अगर आप मेरठ कॉलेज के अंदर बात करते हैं तो फर्स्ट कट ऑफ के अंदर हमारा यहाँ पे आया था अनरिजर्व कैटेगरी के लिए कट ऑफ गई है seventy seven point two seven, O B C के लिए गई है seventy three point one zero, S C के लिए गई है sixty nine point five zero, S T के लिए गई है कोई कट ऑफ नहीं रखी गई है, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए कट ऑफ रखी गई है सेवेंटी परसेंट। बात करें एनएस कॉलेज मेरठ के लिए, इसकी कट ऑफ इस मेरठ कॉलेज से कम है, दो परसेंट कम आपको देखने को मिल रही है यहाँ पे, seventy five point two eight percent unreserved category के लिए है। सेम आपकी डब्ल्यू एस के लिए आपको six eight point four zero मिल जाएगी। तो यहाँ कट ऑफ देख सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पे फर्स्ट मेरिट लिस्ट के अंदर कितने स्टूडेंट ने एडमिशन लिया है उसकी बात करें तो यहाँ पे देखिए मेरठ कॉलेज के अंदर सीट अवेलेबल, सबसे ज़्यादा सीट अवेलेबल हमारी मेरठ कॉलेज के अंदर ही है एलएलबी थ्री ईयर कोर्स के लिए, इसमें तीन सौ सीट अवेलेबल है और निन्यानवे स्टूडेंट ने अपना एडमिशन कंफर्म कर लिया है फर्स्ट मेरिट लिस्ट के अंदर। तो अभी दो सौ एक सीट हमारी अवेलेबल है, यानी इसकी जो कट ऑफ है हमारी काफ़ी हाई रहने वाली है। अभी भी बताऊँ कितनी कट ऑफ जा सकती है।
बात करें ई डब्ल्यू एस के लिए हमारे दस सीट है यहाँ पे, दस की दस हमारी अभी यहाँ पे वैकेंट है। बात करते हैं एन एस कॉलेज के अंदर हमारी एक सौ अस्सी सीट है, इसमें सत्तावन सीट हमारी फिल हो चुकी है, एक सौ तेईस सीट हमारी अभी वैकेंट है, यानी सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर हमारी एक सौ तेईस सीट पे हमारी मेरिट लिस्ट लगाई जाएगी। पांच सीट ई डब्ल्यू एस के लिए है, पांच सीट अभी हमारी यहाँ पे वैकेंट है। तो बात करें यहाँ पे हम Merit Cut-off कितनी जाने वाली है सेकंड Merit Cut-off, तो यहाँ पे देखिए जो मेरठ कॉलेज की Merit Cut-off जो जाने वाली है वो आपको सेवेंटी के आसपास आपको देखने को मिलेगी सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर, यानी सेवेंटी परसेंट जिसका यहाँ पे कट ऑफ है, यानी Merit Index का सेवेंटी परसेंट है, उसका सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर नेम आ जाएगा मेरठ कॉलेज के अंदर, जब उसने प्रीफरेंस अपनी फिल की है। ओ बी सी के लिए यहाँ पे आपकी जो कट ऑफ जा सकती है वो सिक्सटी नाइन परसेंट रखती है, यानी जो आपको डिक्रीमेंट मिलेगा वो मेनली आपको तीन से पाँच परसेंट का डिक्रीमेंट देखने को मिल सकता है, हो सकता है छह परसेंट का डिक्रीमेंट देखने को मिले, लेकिन डिक्रीमेंट इतना ही मिलेगा आपको, ज़्यादा डिक्रीमेंट नहीं मिलेगा। तो उनकी कैटेगरी जब कट ऑफ जाएगी आपकी वो जाएगी सेवेंटी परसेंट तक, ओ बी सी के लिए जाएगी आपकी सिक्सटी नाइन परसेंट तक, एस सी के लिए कट ऑफ जा सकती है हमारी सिक्सटी परसेंट तक, और ई डब्ल्यू एस जो Merit Cut-off जाएगी हमारी वो जाएगी सिक्सटी फाइव परसेंट तक। बात करें एन एस कॉलेज जो कट ऑफ जाने वाली है हमारी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जाएगी वो भी हमारी सेवेंटी परसेंट तक ही जाएगी, ओ बी सी ले जाएगी हमारी यहाँ पे सिक्सटी एट परसेंट तक जा सकती है, एस सी के लिए कट ऑफ जाएगी हमारी वो जाएगी सिक्सटी टू परसेंट तक, ई डब्ल्यू एस कट ऑफ जाएगी हमारी वो जाएगी सिक्सटी टू परसेंट तक आपकी जाने वाली है। यानी आपका जो कट ऑफ में आपको जो चेंजेस देखने को मिलेगा वो आपको तीन से लेकर छह परसेंट का कट ऑफ का चेंजेस आपको देखने को मिलेगा मेरठ कॉलेज के अंदर, क्योंकि यहाँ पे सीट अभी बहुत सारी वैकेंट है। लगभग मेरठ कॉलेज के अंदर ही हमारी दो सौ एक सीट वैकेंट है और एन एस कॉलेज के अंदर हमारी एक सौ तेईस सीट हमारी वैकेंट है। तो कट ऑफ के अंदर आपको तीन से लेकर छह परसेंट का डिक्रीमेंट देखने को मिल सकता है, हो सकता है इससे ज्यादा भी डिक्रीमेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि एल एल बी के अंदर काफी कम स्टूडेंट यहाँ पे एडमिशन ले रहे हैं। बहुत से स्टूडेंट ने प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले भी लिया है, वहाँ पे क्लासेस भी स्टार्ट हो चुकी है, ये सब वेट कर रहे हैं गवर्नमेंट कॉलेज का, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज में फीस हमारी कम होती है। बात करें अगर आप बात करते हैं यहाँ पे हम अदर जो यहाँ पे कॉलेज की, जो कि हमारा आता है गाजियाबाद के अंदर, जो कि एम एच कॉलेज गाजियाबाद, जिसके अंदर काफी सारे स्टूडेंट वेट कर रहे हैं इसमें एडमिशन लेने का। तो यहाँ पे कट ऑफ इसकी सबसे हाई गई थी, जो हमारी L L B first merit list में जो कट ऑफ रखी गई थी वो हमारी आई थी अंडर कैटेगरी के लिए eighty point five zero percent रखी गई है, ओ बी सी के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट पे गई थी, एस सी के लिए सेवेंटी परसेंट पे गई थी, एस टी के लिए seventy point four zero percent पे आई है और ई डब्ल्यू एस के लिए seventy two point five seven पे हमारी कट ऑफ आई है एम एम एच कॉलेज गाजियाबाद की। अब बात करें कितने स्टूडेंट ने यहाँ पे फर्स्ट मेरिट में एडमिशन ले लिया है, तो बात करें गाजियाबाद की एम एम एच कॉलेज की, तो यहाँ पे देखिए जो गाजियाबाद कॉलेज के अंदर जो हमारी टोटल सीट है एक सौ बीस सीट हमारे अवेलेबल है, इसमें अट्ठावन स्टूडेंट ने एडमिशन ले लिया है। तो अभी यहाँ पे बासठ स्टूडेंट का यहाँ पे एडमिशन होना बाकी है। ई डब्ल्यू एस सीट चार अवेलेबल है जो कि अभी फिल नहीं हुई है। तो यहाँ पे अभी हमारे एम एच कॉलेज गाजियाबाद के अंदर भी बासठ स्टूडेंट ने अभी एडमिशन नहीं लिया है, यानी बासठ स्टूडेंट की यहाँ पे सीट अवेलेबल है, अट्ठावन स्टूडेंट ने एडमिशन ले लिया है। तो यहाँ पे कट ऑफ की बात करें अगर हम एम एच कॉलेज गाजियाबाद की, तो ये कट ऑफ आपको जाने वाली है, न्यू कैटेगरी कट ऑफ रहने वाली है हमारी सेवेंटी फाइव परसेंट पे रहेगी, क्योंकि यहाँ पे डिक्रीमेंट आपको कम ही देखने को मिलेगा। ओ बी सी के लिए कट ऑफ रहेगी हमारी वो रहेगी सेवेंटी परसेंट तक, एस सी के लिए कट ऑफ रहेगी सेवेंटी नहीं सिक्सटी एट तक जा सकती है आपकी, सॉरी सिक्सटी या फाइव तक भी आपकी जा सकती है। एस टी के लिए कोई कट ऑफ नहीं रहने वाली। देखिए सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर ई डब्ल्यू जो कट ऑफ रहेगी आपकी वो सिक्सटी सिक्स परसेंट तक आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी, यानी दो से चार परसेंट का डिक्रीमेंट ही देखने को मिलेगा आपको एम एच कॉलेज गाजियाबाद के अंदर, क्योंकि हमारे काफी कम स्टूडेंट का ही यहाँ पे लिस्ट में जो नेम है वो बाकी vacant seat sixty two seat ही हमारी यहाँ पे वैकेंट है, फिफ्टी स्टूडेंट ने हमारी फर्स्ट मेरिट लिस्ट में एडमिशन ले लिया है। तो अगर आपका कट ऑफ जो मैंने कट ऑफ बताई है उसके अंदर आपका Merit Index लाई करता है तो आपका सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर नेम आ जाएगा एम एच कॉलेज गाजियाबाद के अंदर। बात करें एक और कॉलेज आता है जो कि हमारा आता है बुलंदशहर के अंदर, जो कि आता है हमारा N R E C college Khurja Bulandshahr, जिसकी यहाँ पे देखिए कट ऑफ जो रखी गई थी seventy five percent unreserved के लिए रखी गई थी, ओ बी सी के लिए सेवेंटी टू गई थी, एस सी के लिए sixty nine point nine zero गई थी, एस सी के लिए कोई कट ऑफ नहीं रखी गई थी, ई डब्ल्यू एस को कट ऑफ रखी थी सेवेंटी पॉइंट फोर नाइन। और यहाँ पे सीट की बात करें किस स्टूडेंट ने यहाँ पे एडमिशन लिया है, टोटल सीट यहाँ पे एक सौ बीस है, अट्ठाईस सीट यहाँ पे फिल हुई है, अवेलेबल सीट यहाँ पे बानवे सीट यहाँ पे अभी अवेलेबल है, ई डब्ल्यू एस की दो सीट यहाँ पे अवेलेबल है, यानी सबसे ज्यादा सीट हमारी यहाँ पे अभी अवेलेबल है जो कि खुर्जा कॉलेज है हमारा N A R C college Bulandshahr के अंदर। तो इसकी कट ऑफ की बात करें तो इस कट ऑफ में आपको कम से कम छह से लेकर दस परसेंट का डिक्रीमेंट आपको इस कॉलेज के अंदर देखने को मिलेगा। यानी जो अभी कट ऑफ है सेवेंटी फाइव, तो सेकंड मेरिट में कट ऑफ आपकी जा सकती है सिक्सटी फाइव तक भी कट ऑफ आपकी जा सकती है। ओ बी सी के लिए जाएगी आपकी सिक्सटी टू तक, एस टी के लिए कट ऑफ जाएगी आपकी लगभग हमारी यहाँ पे सिक्सटी परसेंट तक, ई डब्ल्यू एस कट ऑफ जा सकती है हमारी सिक्सटी फोर सिक्सटी फाइव तक। तो ये कट ऑफ रहने वाली है हमारी N R E C college Gaza वो सॉरी बुलंदशहर के अंदर। तो अगर आपका Merit Index जो मैंने कट ऑफ आपको बताई है इसके अंदर आपका लाइक करता है सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर, तो आपका नेम आ जाएगा सेकंड मेरिट लिस्ट के अंदर, जिस प्रेफरेंस को आपने फिल किया है इसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पे अभी कोई कट ऑफ का यहाँ पे नोटिफिकेशन नहीं आया है, साथ में कोई कट ऑफ शो नहीं हुई है, सिर्फ मैंने आपको बताया है कि यहाँ पे कट ऑफ कब आने वाली है, हमारी सेकंड मेरिट लिस्ट कब आने वाली है, कितनी कट ऑफ जाएगी किस कॉलेज की, और उसमें आपको ऑफर लेटर कैसे डाउनलोड करना है। सेम तरीके से आप मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया कि ऑफर लेटर डाउनलोड कैसे करना है, सेम तरीके से करना है। तो अब आपको अपना Merit Index Check करना है कट ऑफ आने के बाद कि कट ऑफ में लाइक कर रहा है नहीं लाइक कर रहा है, और जो मैंने कट ऑफ आपको बताई है उसी हिसाब से कट ऑफ आपको देखने को मिल जाएगी इस यूनिवर्सिटी के नोटिफिकेशन सेक्शन के अंदर। तो यहाँ पे अभी आप वेट कर लीजिए, हो सकता है कल या फिर परसों आपको नोटिस मिल जाए। तो मेरे हिसाब से तो कल ही आपकी आ जानी है, हंड्रेड परसेंट चांस है कि कल ही आपकी सेकंड मेरिट लिस्ट आज को देखने को मिल जाएगी एल एल बी कैम्प कॉलेज की सेकंड मेरिट लिस्ट, जिसमें आप कट ऑफ कल ही रात से चेक कर सकें। रात को हमारी कट ऑफ आती है लगभग ग्यारह बारह बजे के बाद कट ऑफ आपको देखने को मिलती है, तो सुबह आप चेक कर सकते हैं कितनी कट ऑफ गई है कितनी नहीं गई है, वो आपको Merit Cut-off में आप चेक कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों क्लियर हो गया होगा कि जो सेकंड Merit Cut-off कब आने वाली है, कितनी कट ऑफ आएगी हमारे गवर्नमेंट कॉलेज की, उसकी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर शेयर कर दी है। Thank you.